हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम डिस्कस करेंगे Setters, Getters एंड वर्चुअल। तो गेटर, Setters एंड वर्चुअल होते क्या हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ले चलता हूँ अपने किसी मॉडल में। तो मेरे मॉडल में देख रहे हो यहाँ पे दो कॉलम है, जो ये टेबल बिलोंग करता, जो हमारा मॉडल बिलोंग करता है किसी डेटाबेस की टेबल को बिलोंग करता है, यूजर्स टेबल को बिलोंग कर रहा है ये यूजर मॉडल। तो इसमें जो मेरे दो कॉलम है, दो फील्ड यहाँ पे देख रहे हैं, first name and last name, ठीक है। अब मान लीजिए मुझे डेटाबेस से कोई डेटा निकालते हुए, मान लीजिए मैं अपना फर्स्ट नेम निकालता हूँ, मेरा फर्स्ट नेम कहाँ पे है, यहाँ डेटाबेस में देख रहे हैं आप फर्स्ट नेम, ठीक है। अभी जो फर्स्ट नेम मेरा डेटाबेस में है, अभी देखिए वीर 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 सबका जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल में है। अगर मैं इसमें डेटाबेस में एंट्री कराऊं स्मॉल्स में, कुछ स्मॉल्स में करा दूं कि स्मॉल कैरेक्टर में जाए, जैसे कि बलजीत स्मॉल कैरेक्टर में जाए, और जब मुझे डेटाबेस से फैच करना है तो इस तरह का कुछ फॉर्मेट हो कि बलजीत जो है अपर केस में मुझे मिले, तो वो मैं गेटर से यूज कर सकता हूँ। मतलब डेटा निकालते हुए अगर मुझे उसे कुछ मॉडिफिकेशन करना है, ठीक है, या मान लीजिए मैंने जैसे जेंडर के बेस पे आगे मिस्टर या मिसेज इस तरह से ऐड करना है, तो हम गेटर से यूज कर सकें। और सेटर से हमें क्या करना है, सेटर से हम इस तरह से कर रहे हैं कि डेटा डेटाबेस में सेव होने से पहले, सेव होने से पहले हम उसे जैसे पासवर्ड हम सेव कर रहे हैं, पासवर्ड आया one two three four five six, तो 6 पासवर्ड को हैजिंग फॉर्मेट में हम सेव करें जिससे कोई ए, उसको रीड ना कर सके, हैजिंग फॉर्मेट में हम सेव, तो सेटर का यूज हो जाता है। और वर्चुअल आता है कि कॉलम, ये तो हो गया सेटर एंड गेटर किसी कॉलम के लिए, कोई फील्ड डेटाबेस में एग्जिस्ट कर रहा है, कॉलम एग्जिस्ट कर रही है फर्स्ट नेम लास्ट नेम, लेकिन जब डेटाबेस में कोई कॉलम ही नहीं, मान लो फुल नेम, फुल नेम जहां पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम से दोनों से मिलके फुल नेम बनेगा, तो इस तरह के जो हम फंक्शन बनाते हैं वो फंक्शन हमारे होते हैं वर्चुअल से बनाते हैं हम उनको, उन्हें बोलते हैं वर्चुअल्स। तो आइए यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन मैंने दिया है, आप इसको पढ़ लेना अगर आप चाहते हैं पढ़ना डॉक्यूमेंटेशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए Getters के लिए जो फंक्शन होता है ये होता है get function. Getter is a get function defined for one column in the model. Model में वन कॉलम मतलब मान लीजिए किसी भी एक कॉलम के लिए डिफाइन के लिए यूज होता है। तो यहाँ पे देखिए गेट फंक्शन है, यूजर नेम के लिए यूज किया गया है, यूजर नेम कोई कॉलम है लेकिन हमारे यहाँ पे फर्स्ट नेम कॉलम है, हम उसमें यूज करेंगे। तो इन्होंने क्या किया है, this dot get data value, this dot get data value से यहाँ पे यूजर नेम निकाल लिया है, और अगर ये यूजर नेम यहाँ पे मिलता है, ब्लैंक नहीं है, नल नहीं है, तो उस केस में इसको टू अपर केस, उसको अपर केस में चेंज कर दिया है, ठीक है। तो मैं इसको यूज कर लेता हूँ और देखते हैं हम भी अपने मॉडल में यूज कर लेते हैं इसको। मॉडल में जाएंगे और ये फर्स्ट नेम है, यहाँ पे ये हो गया। तो यहाँ पे देखिए मेरा फर्स्ट नेम में तो नल तो अलाउ नहीं है, तो मुझे ये कंडीशन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि नल जो अगर ये वैल्यू होगी या नहीं होगी ये चेक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर फिर भी कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ही रहने देता हूँ। मैंने इसको चेंज कर दी यूजर नेम को फर्स्ट नेम में, ठीक है। अब मैं कोई राउट बना लेता हूँ, यहाँ पे जाके कॉपी पेस्ट, हर बार मैं राउट बनाता हूँ, यहाँ पे एक राउट बना लेता हूँ, get set virtual, get set virtual मैंने एक बना लिया, स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई है, वर्चुअल। देखिए स्पेलिंग जैसे ही मैंने यहाँ पे की तो स्पेलिंग गलत दिखा रहा था नीचे इस तरह, तो इस स्पेलिंग चेकर नाम का एक प्लगइन भी आता है यहाँ पे इसके लिए वी एस कोड के लिए, वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है जिससे हमारे नेमिंग कन्वेंशन की स्पेलिंग गलत ना हो, ठीक है। आप सर्च करेंगे इसमें तो मिल जाएगा स्पेलिंग चेकर। अब ये बन गया, ये राउट होगा हमारा गेट सेट वर्चुअल, और यहाँ पे हम दे देते हैं डॉट गेट सेट वर्चुअल, इस तरह का एक फंक्शन बना लेंगे। अब हम जाते हैं कंट्रोलर में, क्या हो गया, हैंग हो रहा है क्या? कभी कभी करता है ये। यहाँ पे जाके मैंने ये कर दिया है और यहाँ पे मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लूँगा बस, वेर इस तरह से फंक्शन मैंने लिया और इसको कॉपी पेस्ट कर दिया इस तरह से, ठीक है। ये हो गया गेट सेट वर्चुअल यूजर। और यहाँ पे जो मेरा फाइंड एंड क्रिएट है, मैं यहाँ पे फाइंड ऑल कर लेता हूँ, फाइंड ऑल, ये फाइंड ऑल हो गया। अब फाइंड ऑल में अभी वेहर सिंह मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, तो मैं यहाँ मॉडल में दिखाता हूँ यहाँ पे। तो अब मेरे जितने भी जितने भी मेरे यहाँ से फर्स्ट नेम मिलेंगे वो सारे अपर केस में मिलेंगे। अब मैं जाता हूँ अपने सर्वर पे और यहाँ पे जाके कर देता हूँ जो मैंने नया राउट बनाया, गेट सेट वर्चुअल, मैंने हिट किया तो कोई डेटा इसमें नहीं आ रहा है। क्यों कोई डेटा नहीं आ रहा है इसमें? अब हम चलते हैं यहाँ पर, क्या कुछ हमने गलती की है। हाँ, हमने गलती ये की है कि इस तरह से यूज़ नहीं होगा यहाँ पे ये डेटा, क्योंकि वो तो डेटा हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और इसको हटा देंगे। ये हो गया। अब चलते हैं, सर्वर रिस्टार्ट हो जाने थे। कॉपी करते हैं तो और चीज़ों का भी को अगर प्रीवियस फंक्शन कॉपी करके यूज़ कर रहे हैं तो और चीज़ों का भी ध्यान रखना होता है। मैं अक्सर ये गलती करता हूँ।
अब देखिए, आप देखिए जो मेरा first name last first name जितना भी निकाला वो सब अपर केस में आ रहा है, सब अपर केस में आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम अपर केस में कर सकते हैं, या फिर मैं यहाँ पे अगर कुछ और भी ऐड करना चाहूँ, मान लीजिए मेरे पास कुछ एक और कॉलम होती जेंडर, तो मैं वहाँ जेंडर की कंडीशन लगा के और यहाँ पे इस तरह से भी कर सकता था, मिस्टर इस तरह से भी मैं अगर कर देता, जेंडर के बेस पे मैं इसमें यहाँ पे कंडीशन मिस्टर मिसिज और इस तरह से मैं लगा देता तो वो भी ऐड हो जाता। अब देखिए फिर से मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखिए यहाँ पे सभी के सामने जितने भी मेरे फर्स्ट नेम है सबके सामने मिस्टर लग के आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से हम गेटर में कर सकते हैं। अब चलते हैं हम Setters की ओर, के सेटर में हम क्या करते हैं, जैसे कि हम मैंने बताया था आपको इसके लिए सेट फंक्शन यूज होता है किसी भी एक कॉलम के लिए। तो ये हुआ है यहाँ पे देखिए ये सेट डेटा वैल्यू, यहाँ पे पासवर्ड जो हमारा आ रहा था उसको हैश फंक्शन से हैशिंग में कन्वर्ट कर दिया, लेकिन हमारे पास तो कोई ऐसा नहीं है, हमारे पास कोई इस तरह का, तो मैं अभी लास्ट नेम में कर देता हूँ, वैसे दोनों में कर सकते हैं। तो जब भी हम इंसर्ट करेंगे, जब भी हम कुछ इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे इंसर्ट पे क्या आएगा कि वैल्यू, ये कॉलम ये है हमारा लास्ट नेम, लास्ट नेम, तो लास्ट नेम को हैश नहीं करते यहाँ पे, जो हमारी वैल्यू आ रही है, मान लीजिए मैं इसमें कर देता हूँ नॉट वैल्यू प्लस वैल्यू और यहाँ पे कर देंगे इंडियन, कि वो इंडियन है, कोमा लगा के लास्ट में उसके इस तरह से इंडियन भी कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे सेट जब होगा, जैसे ही मैं वैल्यू डेटाबेस में एंटर करूंगा तो वहां पे वैल्यू, कोई भी वैल्यू मैं एंटर करूंगा तो लास्ट नेम में इंडिया भी, इंडियन भी उसका मतलब कहाँ की नेशनलिटी है वो भी उसका एंटर हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अभी मैं कर रहा हूँ ये, अभी मैं क्या, मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा, इसको इस तरह से मैंने कमेंट कर लिया और मैं यहाँ पे जाके फिर से इसको, तो यहाँ क्रिएट फंक्शन हम करेंगे, क्रिएट फंक्शन मैंने किया। अब इस वेयर कंडीशन को हम डिलीट करेंगे और यहाँ पे आएंगे फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम में मैंने दे दिया यहाँ पे नरेश, नरेश, और लास्ट नेम में मैंने इसमें दे दिया, लास्ट नेम में मैंने दे दिया यहाँ पे कुमार, नरेश कुमार मैंने नाम दे दिया, ठीक है। अब ये नरेश कुमार मैंने नाम दे दिया। अब हम देखते हैं कि डेटाबेस में क्या, मैं जाके राउट को फिर से, राउट को फिर से मैं जाके एग्जीक्यूट करता हूँ। यहाँ पे देखिए मिस्टर नरेश, और देखिए यहाँ पे लास्ट नेम में क्या आया, कुमार के साथ बाद में नेशनलिटी लग के भी आया। डेटाबेस में चेक कर लेते हैं इसको, डेटाबेस। देखिए कुमार, ठीक है, कोमा इंडियन भी यहाँ पे चला गया, और जबकि मैं यहाँ से क्या पास कर रहा हूँ, सिर्फ नरेश और कुमार। तो सेटर गेटर से जो मेरे सेटर गेटर मैंने अभी तक यूज किए गए हैं यहाँ पे, तो गेट करते हुए यहाँ पे मिस्टर लगा है, लेकिन डेटाबेस में नरेश के सामने कोई मिस्टर नहीं है। ये था गेटर। सेट करते हुए मैं यहाँ से इंसर्ट करते हुए इन इंडियन, इसकी नेशनलिटी भी इंसर्ट कर रहा हूँ इसके लास्ट नेम के साथ। तो देखिए लास्ट नेम में इसकी जो नेशनलिटी भी जा रही है। अगर पासवर्ड हो, होता और हैज फंक्शन में यूज करता तो हैजिंग में पासवर्ड चला जाता। ये हैज करने के लिए बेसिकली सेटर गेटर जो, जो सेटर है वो हैज करने के लिए पासवर्ड को इस तरह से मोस्टली यूज किया जाता है, ठीक है। अब हमारे पास बचता है वर्चुअल कॉम्बिनेशन और सेटर गेटर एक ही में हम कर सकते हैं, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। जैसे मैंने फर्स्ट नेम में गेट यूज किया है और लास्ट नेम में सेट किया है, तो दोनों में हम सेटर गेटर भी यूज कर सकते हैं कॉम्बिनेशन में, कोई ऐसा वो नहीं है। अब वर्चुअल्स पे चलते हैं कि वर्चुअल्स में क्या था। वर्चुअल में देखिए फुल नेम, अगर इसको देखा जाए फुल नेम, तो फुल नेम मेरे पास कोई कॉलम नहीं, मेरे पास फर्स्ट नेम और लास्ट नेम वहां पे दो कॉलम है, लेकिन फुल नेम नहीं है। अगर मुझे फुल नेम चाहिए, मान लो गेटर में मुझे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों चाहिए, ठीक है, और जब मैं इसमें सेट करूं तो कोई कॉलम तो मेरे पास फुल नेम है नहीं, तो एरर मिले मुझे। तो इस तरह से अगर मैं जाता हूं और मैं यहाँ पे एक बार देखते हैं कहाँ पे आ रहा है ये, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के बिल्कुल पैरेलल में ये आ रहा है। तो यहाँ पे बाद में हम जाएंगे और यहाँ पे इस तरह से ये कर दिया मैंने कुछ first name last name full name, एक और यहाँ पे इस तरह से ब्रैकेट आएगा, ठीक है, ये आ गया फुल नेम यहाँ पे आ गया। यहाँ पे देखिए फर्स्ट नेम लास्ट नेम और कोई वैल्यू यहाँ पे सेट नहीं हो रही है, ठीक है। तो हमें ओके, अब मैं चलता हूँ अपने कोड में और मैं सेट तो इसमें कर नहीं सकते वर्चुअल में, क्योंकि कोई वर्चुअल में हम सेट नहीं कर सकते वैल्यू, क्योंकि कोई कॉलम एग्जिस्ट नहीं करती है। गेटर हम लगा सकते हैं, तो हम इस तरह से इसको कर देते हैं। और अब हमारा सर्वर रिस्टार्ट हो रहा है, जैसे रिस्टार्ट हो जाएगा मैं यहाँ पे जाके और फिर से रिफ्रेश करूंगा इसको। मैंने रिफ्रेश किया तो देखिए फर्स्ट नेम लास्ट नेम और फुल नेम भी आ गया। फुल नेम में आप देख रहे हो, फुल नेम में मेरा मिस्टर राजवीर सिंह, जो फर्स्ट नेम मिस्टर राजवीर और सिंह जो लास्ट नेम है, वो दोनों के साथ मेरा यहाँ पे मिल गया है। इस तरह से हम कोई वर्चुअल भी अपना वर्चुअल में भी हम सेटर गेटर बना सकते हैं, वर्चुअल्स भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। वर्चुअल किसी भी डेटाबेस की कॉलम को बिलोंग नहीं करेगा, टेबल की कॉलम को बिलोंग नहीं करेगा, जबकि सेटर गेटर एक कॉलम को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा डेप्रिकेटेड। इसमें कुछ फंक्शंस हैं, जैसे पहले हम यूज करते थे प्रीवियस वर्जन में गेटर मेथड और सेटर मेथड, वो डेप्रिकेट हो गए। जब हट ही गए तो हम इन्हें क्या डिस्कस करें, अब यूज भी नहीं करते हम डेप्रिकेटेड चीजें। तो ये था मेरा setter and getter and virtuals. अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा हो, समझ में आया हो और इसका यूजफुल यूज केस भी आपको समझ में आ गया होगा, पासवर्ड हमें हैजिंग में भेजना है और हमारा कोई मान लीजिए फर्स्ट नेम हमारा आ रहा है और फर्स्ट नेम में सब कुछ लोअर में है, हमें पहला कैरेक्टर अगर हमने मान लीजिए बलजीत पूरा लोअर में है और बी हमें कैपिटल में करके रिटर्न करना है तो गेटर का यूज कर सकते हैं। हमें फर्स्ट नेम लास्ट नेम से कॉम्बिनेशन हमें निकालना है तो इस तरह से हम वर्चुअल यूज कर सकते हैं। तो यूज केस भी बिल्कुल अच्छे से मैंने बता दिया है और आपको समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करके मुझे जरूर बताएं कि हाँ मैं अच्छे से समझ में आ गया है। आई थिंक आपको कॉन्फिडेंस अब आ रहा होगा। अगर कॉन्फिडेंस आ रहा है तो मेरे साथ कनेक्ट रहिए और इस सीरीज के लिए को आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे वीडियो मिसिंग ना हो। Thank you for watching.